हेलो, नमस्कार, जय हिंद। हम लोग बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस constable तथा आरपीएफ अर्थात railway police force, RPF police constable. तो उत्तर प्रदेश constable तथा rpf constable में कौन बेहतर है, दोनों में अंतर क्या है, दोनों का कंपैरेटिवली डिफरेंस डिफरेंस देखेंगे, दोनों में कंपेयर करेंगे कौन ज़्यादा बेहतर है और कौन, दोनों की खूबियां मैं समझा दूंगा, आप खुद अंदाज लगा लेंगे कि कौन बेहतर है। जब सब कुछ आपके सामने हो जाएगा तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन बेहतर है, तो आपके लिए कौन उचित होगा, किसकी तैयारी करनी चाहिए, किसकी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि दोनों का सिलेबस भी थोड़ा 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 डिफरेंस होगा, थोड़ा कुछ कुछ चीज़ें कॉमन भी होगी, कुछ चीज़ें डिफरेंस भी होगी, तो दोनों में कुछ कॉमन भी है, कुछ डिफरेंस भी है। तो सब कुछ जब आपके सामने होगा तो आप अंदाज़ा लगा पाएंगे कि कौन अच्छा होगा, कौन नहीं अच्छा होगा, किसकी तैयारी हमें करनी चाहिए, किसकी तैयारी नहीं करनी चाहिए। तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिल पाए। rpf constable और आरपीएफ एसआई का दोनों का कंबाइंड बैच, प्रैक्टिस बैच हम सोमवार से स्टार्ट करने वाले हैं। तो अगर आप rpf constable था अथवा आरपीएफ एसआई के लिए तैयारी कर रहे हैं तो सोमवार से सुबह आठ बजे से हमारे चैनल से लाइव देख सकते हैं। आठ बजे से वो बाद रिकॉर्ड, वीडियो रिकॉर्ड भी हो जाएगी, तो लाइव के बाद रिकॉर्ड भी देख सकते हैं। हम आपसे उम्मीद करेंगे कि आप लाइव आए और आठ बजे लाइव देखें, एसआई के लिए भी और constable के लिए, क्योंकि जो क्वेश्चन होंगे, जो क्वेश्चन लेकर आऊँगा हर टॉपिक से होंगे, जीएस से संबंधित, केवल रीजनिंग और मैथ नहीं लेकर आऊँगा, केवल जीएस से संबंधित लेकर आऊँगा। तो जीएस से संबंधित प्रैक्टिस के लिए आप रोज आठ बजे सोमवार से, अभी नहीं, आठ सोमवार से आठ बजे लाइव देख सकते हैं, जो क्वालिटी का क्वेश्चन होंगे, जिनके एग्जाम में आने की संभावना अधिक से अधिक होगी। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश constable के लिए। इधर उत्तर प्रदेश constable के बारे में बात करेंगे, इधर rpf constable के बारे में बात करेंगे। बारी बारी से देखते हैं कि दोनों में अंतर क्या है, डिफरेंस क्या है दोनों में। देखिए, अगर ग्रेड पे की बात करें तो दोनों 2000 ग्रेड पे की वैकेंसी है, दोनों 2000 ग्रेड पे की नौकरी है, तो लेवल सेम है। ग्रेड पे का लेवल अर्थात लेवल थर्ड लेवल कहा जाता है ग्रेड पे को, थर्ड लेवल। तो थर्ड लेवल की वैकेंसी दोनों है, तो 2000 ग्रेड पे दोनों। ये स्टेट की लेवल की बात करें तो पुलिस यूपीपी constable जो स्टेट की वैकेंसी है और rpf constable centre की वैकेंसी है। क्योंकि स्टेट की वैकेंसी है इसलिए सिर्फ उत्तर प्रदेश में ही सर्विस करना है, और ये एक सेंटर की वैकेंसी है तो इंडिया में सर्विस करना होगा। ये स्टेट की वैकेंसी है इसलिए स्टेट के अर्थात उत्तर प्रदेश के निवासियों को आरक्षण मिल सकता है, जो आरक्षण के लिए लाभ, जो आरक्षण के अंतर्गत आएंगे। लेकिन इसमें ये सेंटर की वैकेंसी है तो इसमें सभी को आरक्षण मिलेगा, चाहे उत्तर प्रदेश के हों, चाहे उत्तर प्रदेश के बाहर के हों, अन्य किसी स्टेट के हों, सभी को आरक्षण मिलेगा। तो इसलिए इंडिया स्तर पर आरक्षण ये मिलेगा। आरक्षण हमने बताया उत्तर प्रदेश के निवासी को, सभी को। ट्रेनिंग के बारे में बात करें तो उत्तर प्रदेश की छः महीने की पुलिस constable की छः महीने की ट्रेनिंग होती है और एक महीने की और होती है, तो सात महीने की मान के चलते हैं तो छः महीने अथवा सात महीने की ट्रेनिंग होती है। rpf constable की नौ महीने की ट्रेनिंग होती है।
सैलरी की बात करें तो क्योंकि 2000 ग्रेड पे की ये भी है और 2000 एक ग्रेड पे की ये भी, दोनों वैकेंसी 2000 ग्रेड पे की है, लेवल थ्री की दोनों वैकेंसी है, लेकिन दोनों एक सेंटर की है, एक एक स्टेट की है, तो दोनों में भत्ते उत्ते इत्यादि जोड़ करके अंतर आता है। सैलरी जो है कि तेरह मंथ की दोनों को तेरह सैलरी मिलेगी, क्योंकि दोनों आर्म्ड फोर्स, क्योंकि दोनों फोर्सेज हैं, दोनों सुरक्षा बल हैं, इसलिए दोनों को तेरह महीने की सैलरी मिलेगी। इसको आफ्टर ट्रेनिंग जो इन हैंड सैलरी की बात करें, ट्रेनिंग के बाद, ट्रेनिंग छः महीने और नौ महीने की कर लेने के बाद हाथ में कितनी सैलरी आएगी अकाउंट में, तो वो UP constable के लिए तीस से बत्तीस हज़ार आ सकती है, तीस बत्तीस से बत्तीस हज़ार के आसपास इन हैंड आएगी, जो इसके लिए rpf constable के लिए चालीस से बयालीस हज़ार तक आएगी, क्योंकि भत्ते होते इसमें ज़्यादा मिलेंगे, तो भत्ते होते सेंटर की नौकरी है तो भत्ते होते ज़्यादा मिलेंगे, तो सब कुछ भत्ते होते जोड़ करके चालीस से बयालीस हज़ार मिल जाएगी सैलरी, और इसकी तीस से बत्तीस हज़ार मिल जाएगी। ड्यूटी टाइम की बात करें तो बारह घंटे की ड्यूटी होगी, सामान्यतः की बात कर रहे हैं, कभी-कभी स्पेशल कोर्सेज में, स्पेशल कंडीशन में चौबीस घंटे भी हो सकती है, कभी दो दिन तीन दिन लगातार भी हो सकती है, तो वो अलग चीज़ है। लेकिन सामान्य कंडीशन में बारह घंटे की ड्यूटी होगी UP constable के लिए और आठ घंटे की ड्यूटी होगी rpf constable के लिए सामान्य कंडीशन में। बाकी स्पेशल कंडीशन में इनसे भी ज़्यादा ड्यूटी ली जा सकती है और इनसे भी ज़्यादा ड्यूटी ली जा सकती है, कभी कम भी ली जा सकती है, वो अलग बात है, लेकिन सामान्य परिस्थिति में इतना ड्यूटी देनी पड़ेगी। रेस्ट की बात करें तो इसमें UP constable में कोई रेस्ट नहीं मिलता है, सातों दिन ड्यूटी करनी पड़ती है, लेकिन rpf constable में सातवें दिन रेस्ट मिलता है, एक दिन का रेस्ट मिलता है, सात दिन में छह दिन ड्यूटी होती है, एक दिन का रेस्ट मिलता है। प्रमोशन की बात करें तो दस वर्ष में दोनों में प्रमोशन हो जाता है। प्रमोशन लगभग दस वर्ष में, सामान्य परिस्थितियों में दस वर्ष में दोनों में प्रमोशन संभव है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो आ, इसके लिए UP constable के लिए ट्वेल्थ पास होना जरूरी है, बारह पास, और rpf constable के लिए टेंथ पास ही चलेगा, टेंथ पास होंगे तो भी चलेगा। तो दोनों में जो है कि एलिजिबिलिटी में अंतर है। ड्यूटी की जिम्मेदारी की बात करें तो UP constable में, क्योंकि UP constable में लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना होता है, इसलिए लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए क्योंकि जनता के बीच में रहना होता है, अतः इसमें जिम्मेदारियां अधिक होती है। जबकि rpf constable में जिम्मेदारियां उसमें भी होती है, ऐसी बात नहीं, लेकिन अपेक्षाकृत कम जिम्मेदारियां होती हैं, क्योंकि ये कहीं स्टेशन पर या, या कहीं और जो रेलवे की संपत्ति की सुरक्षा इत्यादि के संबंध में उनकी ड्यूटी लगेगी तो जिम्मेदारियाँ उतना नहीं होती हैं, इनकी अपेक्षा में कम जिम्मेदारियाँ होती हैं। छुट्टी की बात करें अगर तो UP constable को तीस सीएल मिलते हैं और इकतीस ईएल मिलते हैं, यानी कि इकसठ छुट्टियां मिल जाएंगी। जबकि rpf constable को पंद्रह सीएल मिलेंगे और तीस ईएल मिलेंगे, यानी कि पैंतालीस से छुट्टियां मिलेंगी इनको साल भर में। साल भर में इनको इकतीस, साल भर में इनको इकसठ छुट्टियां मिल जाएंगी और साल भर में इनको पैंतालीस छुट्टियां मिलेंगी। ईएल का मतलब कि सीएल का मतलब कैजुअल लीव और ईएल का मतलब अर्निंग लीव, वो आपको सम, <clears throat> अर्निंग लीव, तो वो बात की बात है। तो इकसठ छुट्टियां मिल जाएगी UP constable को, rpf constable को 45 छुट्टियां। लेकिन छुट्टियों में ये इकसठ छुट्टियां जो है कि आप जब चाहेंगे तब नहीं मिलेगी। आप एक वर्ष में इकसठ छुट्टियां ले सकते हैं जरूर, लेकिन आप जब चाहेंगे तब नहीं मिलेगी आपको। अधिकांश और अधिकांशतः तब होता है जब त्यौहार व्यवहार इत्यादि जब जरूरत पड़ती है तो उस समय छुट्टियां नहीं मिलती हैं, अधिकांश यही होता है। लेकिन इसमें कुछ ऐसा नहीं है, लगभग लगभग जब चाहेंगे तब इसमें छुट्टियां मिल जाएगी आरपीएफ में। एजुकेशनल अलाउंस, एजुकेशन अलाउंस की बात करें तो इसमें कोई भी एजुकेशन अलाउंस नहीं होता UP constable के लिए, जबकि rpf constable के लिए प्रत्येक बच्चे पर सत्ताईस हज़ार एक वर्ष का और दूसरे बच्चे पर भी सत्ताईस हज़ार एक वर्ष का, यानी कि दोनों बच्चे, दो बच्चे अगर आपके हैं तो दोनों को मिलाकर चौवन हज़ार आपका अलाउंस मिल जाएगा साल भर में। तीन है तो नहीं मिलेगा, केवल दो ही का मिलेगा, और एक है तो एक ही का मिलेगा। <clears throat> ट्रीटमेंट की बात करें तो इनके लिए कोई फ्री की व्यवस्था नहीं होती ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट के लिए स्पेशल फ्री की व्यवस्था नहीं होती है, जबकि आरपीएफ के लिए रेलवे में, रेलवे के हॉस्पिटल में फ्री की व्यवस्था होती है। रेलवे पास की बात करें तो इनको कोई भी पास नहीं मिलता है UP constable में, हालांकि व्यवहार में अलग चले जाए वो अलग बात है, लेकिन इस प्रकार से कोई भी फ्री यात्रा नहीं मिलता है। जबकि rpf constable को थर्ड एसी का पास मिलता है फ्री में, तो थर्ड एसी का पास फ्री में मिलता है rpf constable को। <clears throat> डिपार्टमेंटल एग्जाम की अगर बात करें तो डिपार्टमेंटल एग्जाम कोई भी डिपार्टमेंटल एग्जाम नहीं होता UP constable में, जबकि rpf constable में डिपार्टमेंटल एग्जाम होता है, अतः संभावनाएं आगे बढ़ने की इसमें ज़्यादा है। इसमें रैंक्स की बात करें तो constable के बाद हेड constable के बाद एसआई आता है, हेड constable के बाद एएसआई नहीं आता है, डायरेक्ट एसआई आता है, सब इंस्पेक्टर, उसके बाद इंस्पेक्टर। जबकि rpf constable में constable के बाद हेड constable के बाद एएसआई होता है, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर होता है, तब एसआई होता है, यानी कि सब इंस्पेक्टर होता है। तो इसमें रैंक एक बढ़ जाती है और इसमें रैंक वो खत्म हो जाती है, डायरेक्ट एसआई पे चले जाते हैं। इसके बाद ये फिर ये डायरेक्ट। तो <clears throat> ड्यूटी रेंज की अगर बात करें तो यहाँ से आप देखिए प्रमोशन की बात करें तो इसके बाद ये जाएगा, इसके बाद ये आएगा, और इसमें इसके बाद ये आएगा, फिर ये आएगा। तो तीन स्टेज में यहाँ पर एएसआई तक पहुँचेंगे, जबकि तीन स्टेज में यहाँ पर एसआई तक पहुँच जाएंगे। लेकिन प्रमोशन फास्ट इसमें होता है क्योंकि इसमें डिपार्टमेंटल एग्जाम भी होता है ना, डिपार्टमेंटल एग्जाम भी होता है, तो थोड़ा सा यहाँ कहीं कहीं अच्छा यह इसमें है तो कहीं अच्छा इसमें है। ड्यूटी रेंज की बात करें तो केवल यूपी में ड्यूटी करना होगा, इसमें ऑल इंडिया में ड्यूटी करना होगा, इसको मैंने समझा दिया। तो कुल कुल मिलाकर रिजल्टेंट अगर हम बात करें तो रिजल्टेंट सबसे पहली बात तो यह है कि दोनों में देखेंगे कैसे किस में जाएं और किस में नहीं जाएं, तब आप आपको निर्णय लेना होगा जब दोनों को क्वालिफाई कर जाएंगे। सबसे पहली बात मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि आप जिसमें पहले क्वालिफाई कर लेते हैं उसमें आप चले जाइए, चाहे UP constable हो तो उसमें UP constable पहले चले जाइए, rpf constable पहले हो जाता है उसमें पहले चले जाइए, लेकिन जिसमें पहले होता है पहले चले जाइए। अगर दोनों में से कोई एक ही क्वालिफाई करते हैं तो उसमें चले जाइए, लेकिन अगर दोनों को क्वालिफाई करते हैं तो हमारे अनुसार आपको rpf constable में जाना चाहिए। फिर भी आपकी अपनी मर्जी है, आप इसमें भी जा सकते हैं, उसमें भी जा सकते हैं, दोनों में जा सकते हैं, आपकी अपनी मर्जी है। जो चीज़ें थी मैंने आपके सामने रख दी है।
अब इस आधार पर आप निर्णय खुद ले सकते हैं कि किसमें जाना उचित होगा, किसमें जाना उचित नहीं होगा। Video को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हुए तो कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव Video आपको समय समय से मिलती रहे। तथा आरपीएफ एसआई या कांस्टेबल के लिए अगर तैयारी कर रहे हैं तो सोमवार से आठ बजे लाइव क्लास देखें, practice batch, live practice batch देखें, जिससे आपको काफ़ी फायदा होगा। उसमें वही वैसे ही क्वेश्चन डाले जाएंगे जो डायरेक्ट रूप से एग्जाम में आएंगे। Dron GS research center के साथ बने रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।